देखिए, इसमें मैं कहना चाहूंगा, उनके बारे में बहुत प्रकार की बातें पहले भी कही गई हैं। कहा जाता है वो जिस प्रकार के विषय बोलते हैं उस पर क्या आपको लगता है कि प्रदेश देश की जनता को गंभीरता से लेना चाहिए? क्यों? मैं उदाहरण के लिए बोल रहा हूं, ये तो वो लोग हैं जो देश की जनता के सामने सरकार को किसी भी प्रकार से अपमानित करने के लिए कुछ भी बोल सकते हैं, जो कोविड को मोविड बोल सकते हैं। हम लोग जून 2022 में बैठे हैं, याद करिए मई 2021 में दोनों भ्रातृ और भगिनी दोनों का ट्वीट है कि बच्चों का वैक्सीन विदेश भेज दिया। उस समय बच्चों का वैक्सीन पूरे दुनिया में कहीं बना नहीं था। तो आप सोच लीजिए कौन झुकेगा और कौन टूटेगा, जो ऑलरेडी जनता के द्वारा जिस स्थिति में है कि अब वैसे वो अमेठी की जनता ने दिखा दिया है। तो मैं इतना जरूर कहूंगा कि उनकी बुद्धिमत्ता एक मामले में तो मैं मानता हूं कि 2019 में उन्होंने बहुत सही निर्णय लिया था कि अमेठी के साथ साथ एक अन्य जगह से लड़ने का भी निर्णय लिया था। तो कौन झुकेगा कौन नहीं झुकेगा ये उनके संसदीय क्षेत्र की जनता ने और उनके खानदानी संसदीय क्षेत्र की जनता ने दो साल पहले ही उसका जवाब दे दिया। देखिए, गहलोत जी के मुंह से जब यह वचन उद्भूत होते हैं तो हमें याद आता है कि कांग्रेस पार्टी ने 2019 के अपने चुनाव घोषणा पत्र में कहा था कि सिडेशन लॉ, देशद्रोह का कानून समाप्त कर देंगे। और 2019 के बाद सबसे पहले सिडेशन लॉ किसने प्रयोग किया? अशोक गहलोत जी ने। किसके विरुद्ध प्रयोग किया? अपनी पार्टी के विधायकों के विरुद्ध, क्योंकि उन्हें लगा कि शायद उनके विरुद्ध कोई राजनीतिक घटनाक्रम पार्टी के अंदर चल रहा। अपनी पार्टी के मंत्रियों के विरुद्ध और तो और पत्रकारों के विरुद्ध उन्होंने सिडिशन लॉ का प्रयोग कर लिया। अब उनको वो काला अध्याय नजर नहीं आता है जिस प्रकार की हिंसा की घटनाएं राजस्थान में हुई, जिस प्रकार के बच्चियों के साथ घटनाएं हुई, वो सब विषय अलग है। परंतु यहां पर मैं पुनः अशोक गहलोत जी से भी पूछना चाहता हूं कि तीन दिन से आप राजस्थान को छोड़कर यहां पर कौन सा शासकीय कार्य कर रहे हैं जो आपके संवैधानिक दायित्व के अनुरूप और संविधान और सर, राजस्थान सरकार के द्वारा प्रदत्त आपकी सुविधाओं का वास्तविक और समुचित उपयोग प्रमाणित करता हो। इस विषय का शुरुआत कब हुई? एक नवंबर 2012। उस समय केंद्र सरकार किसकी थी?
और सीधे यह विषय कहां दायर हुआ था? दिल्ली उच्च न्यायालय में। फिर जांच की शुरुआत उसके बाद हुई। तो मानवीय बात है, जो विषय आपके दौरे हुकूमत में शुरू हुआ, जो आपकी सरकार के सरपरस्ती में शुरू हुआ, उसके लिए हमारी सरकार को आरोप लगाना, मुझे लगता है कि उनको कम से कम झुक कर ये पुराने रिकॉर्ड्स देख लेने चाहिए। इसीलिए मैंने आपको पहले ही कोट कर दिया था महात्मा गांधी का 100 वर्ष पुराना कोट, जिसमें उन्होंने कहा था self discipline is foremost for Swaraj, और उन्होंने कहा था कि any political objective can not be attained by using violence. परंतु यहां पर कोई राजनीतिक उद्देश्य भी नहीं है, केवल भ्रष्टाचार को बचाने के उद्देश्य से और एजेंसीज पर दबाव बनाने के उद्देश्य से इस प्रकार का प्रदर्शन, इस प्रकार का वितंडावाद जिसने आज उपद्रव का भी रूप धारण कर लिया, वह किया जा रहा है। यह देश की जनता को साफ दिख रहा है। तो महात्मा गांधी की कांग्रेस से Rahul Gandhi की कांग्रेस का कोई मतलब नहीं है। केवल सरनेम कॉमन होने से आदमी के अंदर वह गुण नहीं आ जाते हैं। देखिए, इस प्रकार के घृणित बयान प्रतिक्रिया के योग्य नहीं है, परंतु यह कांग्रेस की क्षुद्रता और मानसिक स्तर की सीमा तक पहुंच गया है, यह उसका क्रमशः प्रमाण है। यह केवल एक घटना नहीं है। 2007 में सोनिया जी ने मौत के सौदागर बोला था, 2014 में मोदी जी की बोटी बोटी काटने का आह्वान किया गया और आज यह बोला गया, तो यह कांग्रेस की वास्तविक मानसिकता कितने निचले और छिछले स्तर पर आती जा रही है उसका प्रमाण। देखिए, विपक्ष में अनेक नेता अपनी अपनी चौधराहट बनाने के लिए अनेक प्रकार के क्रियाकलाप कर रहे हैं। इस पर हम किसी प्रकार की टिप्पणी नहीं करना चाहेंगे। वह सारा विषय न भाजपा से संबंधित है न देश से संबंधित है। वो विपक्ष के अंदर कौन अपना कद कितना बड़ा स्थापित करके दिखा ले, किसी भी मौके का उपयोग करके, यह उसका अभिव्यक्ति ज्यादा नजर आता है। देखिए, इस विषय पर कोई आधिकारिक जानकारी नहीं है, परंतु जो दृश्य सामने दिखाई पड़ रहे हैं देश के भिन्न भिन्न हिस्सों से, उसमें कांग्रेस कार्यकर्ताओं के द्वारा आगजनी, हिंसा और उपद्रव बहुत साफ तौर पर दिखाई पड़ रहा है। देखिए, आज तो हिंसा कांग्रेस के कार्यकर्ता कर रहे हैं, तो क्या वो ये कहना चाह रहे हैं कि कांग्रेस के कार्यकर्ता बीजेपी के कहने पे हिंसा कर रहे हैं? इसलिए इस प्रकार की बात बिल्कुल आधारहीन लगती है और मैं कोट करना चाहता हूं।
दिसंबर 2019, शायद 15 या 16 दिसंबर के आसपास, सोनिया जी ने बोला था, सड़क पे आ जाओ, आर पार की बात कर लो, यह मौका जिंदगी में कभी एक बार आता है। यह देश में केरोसिन छिड़कने का नहीं, यह क्या इत्र छिड़कने का उदाहरण है? किसके द्वारा? सर्वोच्च नेता के द्वारा। और वही दिसंबर 2019 का महीना है, देश के बाहर भारत के दूतावासों में प्रदर्शन, किसके विरुद्ध? भारत सरकार के विरुद्ध। किसके द्वारा? मुख्य विपक्षी दल के द्वारा। मैं आप सभी प्रबुद्ध पत्रकारों से कहता हूं, कोई ऐसा दूसरा उदाहरण भारत के इतिहास में बता दीजिएगा जब भारत की सरकार के विरुद्ध भारत के दूतावासों का में प्रदर्शन किया हो कांग्रेस पार्टी ने, और कांग्रेस की अध्यक्षा ने यह कहा हो कि आ जाओ आर पार की लड़ाई लड़ लो। तो सबको दिखाई पड़ रहा है कि इन लोगों ने किस प्रकार का वातावरण इस देश में बनाने का प्रयास किया, क्योंकि जब राजनैतिक सत्ता आपके हाथ से चली जाती है तो फिर मुझे लगता है कि अब उन्हें लग रहा है कि इस प्रकार के किसी वायलेंस या डिस्टेबलाइजेशन क्रिएट करके ही वह कुछ राजनीतिक पॉइंट्स स्कोर करने का प्रयास कर रहे हैं। देखिए, इस विषय की हम लोगों को कोई जानकारी नहीं है और जो कुछ हो रहा है वह देश की जनता टेलीविजन चैनल के ऊपर देख रही है। आरोप प्रत्यारोप के मामले में तो कांग्रेस अनेक प्रकार के आरोप लगाती रही है। अभी इसी प्रकरण में भ्रष्टाचार को लेकर जो उनके ऊपर आरोप है, जो प्रमाणित है, जो सीधे दिख रहा है, जब उसके बारे में वो कोई भी बात बोल रहे हैं तो मुझे नहीं लगता कि केवल उनके वक्तव्य के ऊपर देश की जनता विश्वास करेगी।